कल की क्लास में हमने ब्लॉक रैम पड़ी थी, ठीक है, एक टॉपिक कपर किया था, हमने कहा था कि FPJ के अंदर जो बने नई ब्लॉक्स रैम के कुछ पड़े होते हैं, जिनका हम यूज करना चाहें तो कर लें और नहीं करेंगे तो वो फिर बेसिकली वेस्ट ही जा रहे होते हैं, तो हमारी मर्दी ही है, अगर हमारे सरकट को चाहिए, रैम के रिक्वार्मेंट है तो बेतर है कि हम वो वाली ब्लॉक रैम को स्पेसिफिकली यूज के, तो हमने दो तीन चीज़ें पड़ी थी, हमने कहा ये हमारे सिंगल से, ठीक है, और हमने कहा था कि लावा ऊविस्टी क्लॉक और ठीकल्थ बहुते हैं, तो लावा क्लॉक और रीसिट इसके लावा है, और इसके लावा हमने आखरी चीज़ें पड़ी थी, कि FPJ की ब्लॉक रैम्स में आप परिटी की बिट्स की भी उन्होंने ऑप्शन दियु यह जिसको हम डेटा के तरफ पर यूज कर सकते हैं, तो डेटा इंपरिटी और डेटा आउट परिटी भी यूज हो सकती है, ठीक, सो जो हमने बिल्कुल एंड़ आपर आकर आकर देखा कि एकर हम थर्डी सिक्स बिट के तो और पर यूज़ करना जाएं थिर टू के बजाए दो फोर बिट परिटी भी इंपॉट आउटपॉट डेटा के साथ अविलेबल है ठीज और तीसरी चीज़ आखरी चीज़ एक और चीज़ हम नहीं पड़ी थी कि बिलकुल ऐसे ही एक और सेट होता है यह ट्रू डूल प अब यह गड़ा कोड लिखते है वेरलॉक का जिसमें हम यह जो फ्पीजे की ब्लॉक राएम इनको इसतेमाल करने की कोशिश करते है ठीक है ठीक है थोड़ा सा डिस्को मा अलमनारिया रहे टिस्को मा मैं बांद गर दूँ ठीक है तो प्रजेक्टर ठीक है यह एक जिनरेट हमने किया यह था फिर कि हम ने एक नया प्रॉजेक्ट बनाया ठीक है और उस प्रॉजेक्ट में हम इधर यह जो बल्ब बना हुआ है जिसको लेंगविज टैंपलेट्स फाली ऑप्शन में गए और लेंगविज टैंपलेट्स में जा के क्या किया हमने का कि यार अगर हमने को कोई FPGA का बना-बनाया यूज करना हो, वेरलोग का करना तो वेरलोग में चले गए, FPGA का कोई component instantiate करना तो device primitive instantiation में गए, वहाँ पर अपना FPGA सेलेक्ट किया जो Spartan 6 है, उसमें हमने क्योंकि अभी RAM बनानी थी तो RAM में चले गए, और RAM में आपको नीचे distributed नज़र आ रही हैं और उपर दोर नज़र आ रही हैं तो हमने उपर वाली RAM अठाले, ठीक है, तो obviously एक आप साथ साथ लफ़स सुनते जाएंगे block RAM और distributed RAM, ठीक है, कि FPJ के अंदर बहुत साथ रिजिस्टर्स यानि के flip-flops भी लगे हुएं और उनको जोड करके भी RAM मनाई जा सकती है, तो उसको हम कहते हैं distributed RAM, ठीक है, लेकिन वो फिर FPJ के जो बाकी का resources हैं उनमें से use होरी होगी, तो इसलिए preferable ये नहीं है कि आप उसको use करें, preferable ये है कि आप पहले block RAM को use कर लें, अगर उसके बाद भी आपको कोई RAM चाहिए, फिर आप distributed RAM यूज करना शुरू कर दें, ठीक है, तो फिर हमने ये इसकी एक coding example site पे आगई थी, और जिस पे लिका हुआ था cut code below this line, तो हमने ये पूरा code cut किया था, और अपने पास test bench के अंदर एक, जो testing की file लिखी हुई थी, ये वाली test B RAM, इसके अंदर हमने ये code paste कर दिया, मैं क्योंके इस note pad plus plus में इसको देखना चाहूँगा, तो मैंने ये TV B RAM ही है ना, तो ये मैंने इधर खोला हुआ है, ठीक है, तो थोड़ा सा तर्तीब से कर दिया है, कि यहां से यहां तक वो ही signal है, जो के A input के है, इसके नीचे बिलकुल यही signal है, उनके आगे A के मजए B लिखा हुआ है, क्योंके वो दूसरी port है, ठीक है, और दूसरा काम मैंने ये किया है, क्योंके मुझे lower case दधा पसंद है, तो मै यह जो इसने बादेफॉल्ट चीज़ें टाय की हुई थी ना, उनको मैंने lower case में convert कर दिया हूँ, वो ऐसे notpad plus plus में आप बड़ी अराम से कर सकते हैं, कि let's say मैं इस पूरे को select करता हूँ, तो इधर edit के अंदर एक option है, convert case to maybe, let's say मैं upper case करूँगा, तो आप यह सारे upper case में च दिया है, दोनों को मैंने same clock, same research दे दिया है, address A, अलबता address data in, red enable, यह लदा लदा मैंने tag कर दिया है, ठीक है, तो यहां तक चीज़ क्लियर है, दूसरा यह किया है, कि मैंने in ports को ना, in ports में अगर आप देखें तो यह बिलकुल clear है, कि clock research तो मैं पता क्या होता है, port A का address है, red enable है, data in है, और data out है, इसके लावा यह दो मैंने आपको बाता एक नोर फिलाल करें, data in parity और data out parity है, इसको इस वक में test करने में use नहीं कह रहा है, तो जो input होती है ना, उनको आपको tie करना जरूरी होता है, तो input को मैंने 0 से tie कर दिया, output अगर आपने use नहीं की, करनी तो ना कर use मैंने input भी नहीं करनी थी, लेकिन मैंने उसको 0 से, inputs को tie करना जरूरी है, तो हमने उसको 0 से tie कर दिया, तो यह तो use ही नहीं हो रही, यह हमारी वो standard ports है, अच्छा यह जो दो ports है ना, एक है enable, ठीक है, तो यह overall आपकी इस port का enable है, कि यह port आपने use करनी है के नहीं करनी है, ठ ही रोजेगा, ठीक है, और लेकिन normally क्योंके write enable के थुरू हम write को enable कर लेते हैं और read बेशिक होता रही हमें फरक नहीं पड़ता होता तो अकसर ही हम इसको always on छोड़ देते हैं, तो इसलिए मैंने इसको once a die कर दी है, कि भाई ठीक है, यह हमेशा on ही रहे, और यह जो दूसरी ह का enable है, ठीक है, तो मैंने उस register का enable one से tie किया हुआ है, ठीक है, अच्छा यह आप select कर सकते हैं कि क्या मैंने यह register लगाना है, यह यह मैंने register नहीं लगाना है, ठीक है, अगर आपने लगाने है, उसके लिए आपको एक setting करनी पड़े कि जो मैं बताता हूँ और नहीं लगाना की width क्या रखनी है, वो एक छोटी से discussion है, अच्छा यह वाला, यह जो RAM का instance हमने copy paste किया था, मैंने आपको यह बताया था कि hash से आगे जो कुछ लिखा हुआ है, यह तो RAM का नाम है, ठीक है, इसके बाद मैंने कहा था कि यह जो सब कुछ लिखा हुआ है, इसको further time being ignore करें, ठी ports type कर दी, इसको मैं पूरे इससे को delete भी कर दूँ, तो इसमें जो भी default options हैं, वो select हो जाएंगी, ठीक है, और आप आगे वाला काम, बिल्कुल module का instance बना, यह जो चीज़े हैं, यह parameters हैं, जिनके जरी हम tune करेंगे कि हमें किस किसम की block हैं, चाहिए, क्या हमें 32 bit की चाहिए, क् 1 bit की चाहिए, 2 bit की चाहिए, port A ्यूजे करना है, port B ॉजे करना है, ठीक है, तो यह parameters है, इन parameters में से जो काम के parameters हैं, वो मैं आपको discuss कर ला तो हूं, ठीक है, इन में सबसे पहला parameter जो हैना यह काम का है, ठीक है, यह है कि आपने कौन कौन सी ports यूजे करनी है, इसमें अगर आ कि आपकी width 0 है इस port की यानि यूज ही नहीं करने है So हम चाहें तो इसको 1 bit wide कर ले हैं चाहें तो 2 bit wide कर ले हैं चाहें तो 4 bit wide कर ले हैं चाहें 8 bit wide कर ले हैं यह last class उन्हें डिसकस किया था कि 2 की power में हम इसकी width रख सकते हैं data bus की कि हमने same RAM को single bit wide or 16 के deep भी रख सकते हैं और same RAM को 32 bit wide or 512 deep भी रख सकते हैं तो let's say कि मैं दोनों ports को 32 bits कर रखना चाहता हूँ 32 means 36 क्योंकि इसके साथ यह जो उपर option लिख हुए हैं आपके कि आप क्या क्या चूज कर सें 1, 2, 4, 9, 18 और 36 यह जो 9 है इसका मतलब है 8 bit data 1 bit parity 18 का मतलब है 16 bit data 2 bit parity 36 का मतलब है 32 bit data और 4 bit की parity ठीक है तो मैं इसको select कर लाता हूँ कि मुझे A port भी 36 bit की चाहिए मुझे B port भी 36 bit की चाहिए ठीक है अच्छे यह दूसरी वाले है यह भी important है यह है कि क्या आप इसके end पर रिजिस्टर चाहते है या नहीं चाहते है अगर आप रिजिस्टर नहीं लगाएंगे तो इट वोड़ बी लाइक राइच फाइल एडरेस देंगे data आजेगा लेकिन उसमें मसला यह होता है कि यह बड़ी सी RAM है और हमने वो देखा था लास्ट लास्ट में कि आगे पूरा बड़ा सा मक्स लगा हुआ है जिसके एक डिले होता है तो वो कितना तेज आपका system चल सकता है उसके लिए यह important है कि हम इसको register कर लें तो बेतर है क्योंकि अगर register ना किया तो इसके आगे भी कोई logic लगेगी उसके आगे कुछ मैं ignore कर रहा हूँगा वो आप इसकी documentation में जाके पढ़ सकते हैं ठीक है यानि के जो Spartan 6 block RAM आप Google करेंगे ना तो उसका एक manual मिल जाएगा कि उसकी user guide मिल जाएगी कि Spartan 6 की block RAM कैसे use हो सकती है ठीक है तो उनमें काम की चीज़ें मैं बता दूगा ताकि आप use कर सकें लेकिन आपको further भी कुछ और भी settings हो सकती है जो कि आप detail में जाना चाहें तो उस फिर user manual में जाके उस वाले section को पढ़ लें कि अच्छा ये वाला setting क्या करती है दूसरी वाली setting क्या करती है ठीक है अच्छा ये जो जिनके साथ P लिखा हुआ है ये parity bits हैं और इसके नीचे वाले जो हैं ये सारी data bits हैं ये सारे zeros में लाके पूरी 18 kilobits बनती है ठीक है यानि कि ये आपकी 2 kilobits है ठीक है ये एक क्योंकि hexadecimal में लिखे है एक zero is basically 4 bit को refer कर रहा है ठीक है तो ये अगर 2 kilobits हैं तो ये 512 zeros total शायद लगे होंगे या कुछ इस तरह से ठीक है और ये जो नीचे वाले हैं ये भी पर पूरे 16 kilobit आपके बन रहो ठीक है मैंने इसको थोड़ा सा change किया था last class में मैं इसको undo कर दूँ change को मैंने इदर ABC लिखा था so let's just keep it this way okay so so यहां तर चीज clear होगे और भी settings में इन में मेरा ख्याल है initial value क्या होगी reset कैसे होगा इस किसम की चीज़े हैं लेकिन मेरे ख्याल में ये जो चीज़ है ये एक आखरी चीज़ है जो कि मैं discuss करना चाहूंगा कि right mode क्या है right first या इसके उपर तीन option लिखिए है right first read first या no change तो ये उस case के लिए है कि जब आप एक port पे read भी करना चाहरे हैं और write भी करना चाहरे हैं तो अगर आप read भी करना चाहरे हैं और write भी करना चाहरे हैं तो क्या आप उसमें पहले write करेंगे और वो नई वाली value read होनी चाहिए या परानी value read होनी चाहिए या आपके उपर depend करेगा तो अगर मैंने write first किया हुआ तो इसमें पहले write होगी और नई वाली value ही output पर आएगी और अगर मैं इसको read first कर दूँगा तो जो परानी value थी वो output पर आएगी और नई value read हो जाएगी और no change चाहिए मतलब है कि कोई इसमें change नहीं आएगी ओके तो यहां दो चीज़ क्लियर होगी यह इसकी कोई settings थी जो कि हमने discuss कहा ली अच्छा अब इसको test कैसे किया जाए तो यह मैं असल मैं जो code लिख रहा था last class में हो यह था कि just block RAM को एक दफा test करके देखा जाए यह अभी तो मैंने test में लिखा हुआ है लेकिन आप यह वाला इसी तरह का instance अपने code में जब लिखेंगे तो यह synthesize होजएगा और इससे आपकी block RAM खुदी जानी कि आपको इसके अंदर का code नहीं लिखना पड़ेगा इस module के क्योंकि वो अल्रेडी इस syntax में लिखा हुआ है तो xylinks को पता चल लिएगा कि यह मेरी block RAM को यूज़ करना चाहरा है तो यह templates का फायता था तो मैंने यह यहां तक समझा गया आपको के मैंने सारी ports को क्यों किया हमेशा enable रखा है इसका यह जो output register है उसको भी मेंशा enable रखा है parity को use नहीं किया और यह बाकी के signal दो जो थे इनको मैंने time करना तो इनको test करना होगर test bench में तो इनमें से कुछ inputs हैं कुछ outputs है यानि data out जो है वो output है बाकी सारी inputs है चुरू में clear ना होती फिर जायस थी ठीक है लेकिन आप ना clear हो इसका मनलब है कि आप कुछ साही नहीं कहाई रहे ठीक है जो आपकी outputs हैं किसी भी module के instance की वो हमेशा wire declare होती है यह हमने इसके clock बना रहे थे हमने इसके bugs भी remove किये थे और इससे पहले आपको assignment जिनने फाइफो की जमांक रही है उसमें भी उन्हें नहीं यह की देखाऊगा अच्छा दूसरा यानि कि data out जो है it has to be declared wire बाकी जो चीज़े हैं वो हम अमूबन reg declare कर लेते हैं वो लेकिन आप reg भी declare कर सकते हैं wire भी declare कर सकते हैं it depends कि मैं उनको value कहां पर दे रहा हूँ अगर मैं initial के block में दे रहा हूँ या always के block में दे रहा हूँ तब मुझे उन्हें reg declare करना है अगर मैं को assign की statement यूज कर रहा हूँ तो मुझे wire declare करना है क्योंके normally test bench में हम initial के block में सारों को inputs दे रहे होते हैं तो इसलिए उन सब को हम reg declare करना है but it's not necessary अगर आपने कोई fix value दे नहीं है तो आप हम sign करके भी दे सकते हैं तो ये उपर इसलिए मैंने इन सब को reg declare कर दिया है सवाए data out के data out आप देखेंगे कि ये wire है data out A और data out B दोनों wire है बाकी सब के सब reg है अच्छा एक चीज़ जो मैंने last time बताई नहीं थी जो के इन वाली block ramps में एक extra feature है वो ये है कि अभी तक हम right enable एक bit का use करते हैं तो लेकिन इधर आप देखें कि right enable मैंने four bits के किये हुआ है उसकी वज़ा क्या है उसके लिए मैं जरा इधर आज़ेता हूँ होता किया है कि normally हमने zoom किया हुआ था कि यह अगर 32-32 locations bit की location है और यह पूरी मेरी RAM है तो मैं जब भी right enable आएगा तो इस पर पूरा data 32 bit का लिखवा दूँ ठीक है लेकिन let's say कि आप जो data लिखवाना जा रहे हैं तो कोई character array है character array तो आप लोगों ने programming में use की होगी कि जब भी आपने text store करना होता है तो आम अभूमन उसकी character array बना देती है और character array जो होती है वो तो एक-एक byte के इसाफ से चल रही होती है वो 32-32 bit के इसाफ से नहीं चल रही होती है तो मैं स्ट्रिंग कॉपी करणा रहोंगे याा 6 bytes are copy करदा तो अगर मैंने 6 bytescopy करनी है तो ये 32 bit में 24 bytes है अगली 32 में भी 4 bytes और नीठी आठी हो जायेगी मैं तो ये कॉपी करना चारह हूं उसके बाद ये कॉपी करना चारह हूं 4 bit का right enable नहीं है असल में byte enable नंदो कहाती है तो इनका क्या मक्सद है कि हर byte को लादा-लादा enable कर लो ठीक है अब अगर मैं इन दोनों पे 1 enable कर दूँगा और इन दोनों पे 0 कर दूँगा तो ये 2 bytes लिखी जएएंगी लेकिन ये 2 bytes नहीं लिखी जाएंगी, अगर यह 32 बेट थी, तो 32 बेट में चार बाइट होती है तो 2 बाइट को नहीं किया, इस केस में मैं 4 की 4 लिखवा दूँ इस केस में 2 बाइट एनेबल कर दूँ, 2-0 कर दूँ तो मैं इस तरह से अपनी मर्दी से कॉपी कर सकते हैं सारी की सारी bytes copy करनी है या नहीं करनी है अभी हम इसको use कर रहे होंगे कि सारों के सारों को enable कर देंगे लेकिन यह आपको पता होना चाहिए कि आपकी block RAM के अंदर यह provian है कि अगर आप let's say byte by byte copy करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं या कुछ bytes copy करने कुछ bytes copy नहीं करें ठीक है इसी तरह जब आपके पास network से data आता है वह भी कई दवा package जो होता है वो 32 bit की boundary का नहीं होता उसमें कुछ काम कुछ ज़्यादा आखरी वाली जो 32 bit हैं उनमें से कुछ सी bytes आ रही होगी कुछ नहीं आ रही हो जबके कल जब मैं आपको block RAM बता रहा था तो मैंने आपको बताया था कि जब एक block RAM होती है न तो अगर 32 bit wide है तो कितनी डीप होगी 512, 512 deep होगी और 512 deep के लिए address कितने bit का होगा 9 bit का होगा ठीक है कलम ने इस पर अच्छे बले 5-10 minute लिए थे ठीक है तो आपको यह फॉरण से जहन में आना चीज़ दो लेकिन मैंने 9 के बज़ाए 14 bit रखी हुए धर address ठीक है उसकी बज़ाए यह है कि इसको जब instantiate करते हैं तो इसमें यही option है कि आपने data 32 bit कर रखना होता है address 14 bit कर रखना होता है लेकिन क्यों वो मैं आपको भी समझा लता हूँ ठीक है यह जो इसमें हम address दे रहे होते हैं ठीक है वो bit address होता है यानिकि एक option यह है ना कि मैं इसको single bit wide और 16 के deep कर दूँ ठीक है जो सबसे चोटा size इसका कर सकता हूँ और 16 के deep कर दूँ उस case में यह address 0 है यह address 1 है यह address 2 है और सबसे आखर में जो address है वो 16 के से एक कम होगा ठीक है तो हम 0 से क्योंके start हुए है तो total 16 के तो यह 16 के से 0 से start उनिंग वज़ए से एक कम हमारे पास आजएगा तो 16 के के लिए कितनी bits चाहिए है 14 ठीक है यह अब जल्दी जल्दी आपने बता है 4 प्लस 10 14 बिट का है क्योंकि यह bit address के साबसे रखा हूँ ठीक है अगर आपने bit address रखा हूँ तो उसको दूसरे addresses में change करना बड़ा असान होता है ठीक है for example मैं चाहता हूँ कि मैंने ये एक bit wide नहीं मैंने दो bit wide रखनी है ब्लॉक मैं ठीक है तो अब ये दो दो locations जो हैं ये आप 2 bit की है बन रही है तो ये address 0 बनेगा अगली 2 bit address 1 बनेगा अगली 2 bit address 2 बनेगा and so on और ये जो आखरी 2 होंगी ये फिर 8K से एक कम बनेगा ठीक है क्य नाते थे तो आपको ये चीज़ पता है कि अगर मैं 0-0-0-0-0-0-0-1-0-0-0-1-0-0-1-0-0-1-0-0-1-0-0-1 इस तरह से आगे बढ़ा होता है अगर मैं इसकी पहली bit जो है उसको हटा दू बीच में से तो बाकी bits जो हैं अब इसके अंदर ये 0 रह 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 ये 1 रह रह ये 2 रह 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 है समझा रही है न आपको अगर मैं इसको 2 bit wide करना चाह रहा हूँ तो मैं इसके address की पहली वाली bit को use ही नहीं करूँगा उसको मैं 0 कर दूँगा पका पका ठीक है तो फिर जब मैं address दूँगा ना तो मेरा पहला वाला address 0 होजएगा दूसरा 1 होजएगा यह वाली bit अगर मैं 0 कर दूँगा तो फिर यह 0 address बांग गया यह 1 address बांग गया यह 2 address बांग गया and so on मैं समझा रही है न तो मैं रखू पूरी 14 bit ही लेकिन अगर यह उसके इसके लिए है कि अगर मैंने single bit wide रखनी थी अगर 2 bit wide रखनी थी तो मैं इस bit को permanently हमेशा 0 ही रखा करूँ और अगली वाली bits पर चलना शुरू करूँ इसी को करने का एक तरीका यह है कि जब भी मैंने address देना है न तो उसको अगर मैंने 1 का increment करना था तो 1 के बजाए मैं इसको 2 का increment करूँगा तो 2 का increment करूँगा तो वो automatically यह bit हमेशा 0 रहेगी अगर मैंने इसको values इस तरह की दो 0, 2, 6, even numbers मेंशा input तो even numbers में मेंशा यह bit 0 रहेगी और वो automatically इसका यह वाली bit 0 हो जाएगी इसी तरह अगर मैं इसको 2 bit नहीं 4 bit का रखना चाहरा था तो 4 bit का रखना चाहरा था तो फिर मेरे पास यहां तक जो address है न यह 4 bit जो है यह 0 address है अगली 4 bit जो है वो 1 address है अगली 4 bit 2 address and so on करते करते आखर में मेरे पास यह 8 k के बजाए 4 k minus 1 आदेंगी तो उस case में क्या कर सकता हूं कि यह जो मेरा address था इसकी पहली 2 bits को 0 कर दूँ कि यह अगर मैं 2 bits इसमें से 1 के बजाए कर दूँ तो अब आपको नजर आ रहा होगा कि पहली 4 bit में यह 0 रह रहा है अगली 4 इसकारों में यह 1 रहेगा फिर 2 फिर 3 यह समझा रहा है ना आपको चीज़ तो यही काम आप आगे भी extend कर सकते हैं अगर आपने 8 bit इसको वाइट रखना है तो 3 bit यूज़ कर ले अगर 16 bit वाइट रखना है चार यूज़ कर ले अगर 32 bit वाइट करना है पहली 5 0 कर दू़ त तो असुली तोर पर मेरी 9 bit होनी चाहिए थी तो यह total 14 है इनमें से यह 9 bit मेरा address है और यह बाकी 5 bit है यह मेरी मेशा 0 में कर दूँँगा तो यह इस तरह क्या हो अगर मेशा अगर इसको 32 32 का increment करता जाओ तो इसका मतलब है कि यह वाली bits पीछे वाली मेशा 0 रहेंगी और address तो यह बात समझा रही कि जो क्योंकि उन्हें कोई ना कोई bits तो दे नहीं थी तो उन्हें वो maximum जो possible थी वो दे दी लेकिन अगर आपने कम bits यूज़ करनी है तो आप शुरू की कुछ bits को 0 कर दें तो यही वाला काम फिर हम इदर code में कर रहे हैं कि यह नहीं अब मैंने इस इन 14 bits में से जो uppermost 9 bits है ना उनमें address है और उससे नीचे वाली 5 bits जो है वो 0 रखेंगी तो यह काम हमने करना है तो अब मेरा ख्याल है कि मेरा block रैम की अब आपको सारे ins and outs समझ आ चुकी होने चाहिए तो अब हम इसको test करना चाहते हैं तो मैं इसको थोड़ा सा जून कर दे तो मेरा ख्याल है कि दूर से यह अतना अच्छा नहीं नहीं बिला रहा है तो अब मैं इसको test करने के लिए कोड लिखना चाहता हूँ तो test करने के लिए भी मैंने पहले सी कोड लिख लिए है क्योंके पहले तो मैं आपको कहलें कि इदेर एक wrap round था इसको खत्म कर दूदू तो testing के लिए मैं चाहता हूँ कि मैं इस block ramp में कोई 8-10 values पे data लिक्वाँ और फिर मैं उनको read कर लूँ ठीक है तो उसके लिए अगर मैंने 8-10 values पे data लिक्वाना है तो मुझे address देना पड़ेगा, write enable देना पड़ेगा और data in की कोई value देना पड़ेगी और वो एक rising edge of block पर let's मैं one address पर लिक्वाद हूँ दूसरे पर two पर लिक्वाद हूँ दूसरे पर three पर लिक्वाद हूँ ठीक है और let's say 10 तक मैं चला जूँ और उसके बाद मैं उसको read कर लूँ थोड़े देर बाद तो मुझे ये काम करना है ठीक है तो हमें test bench में पहले जेन में clear होना चाहिए कि मैं क्या करना है कि मैं थोड़ी देर के लिए पहले research करूंगा block रहम को उसके थोड़ी देर बज़रने के बाद मैं एक एक करके पहले one address दूँगा फिर two address दूँगा फिर three फिर four फिर five फिर six up to ten और उन पे कोई ने पूर्ड में लिख लेंगे तो हमारा चीज उसी तरह चल दीगी तो हम दे क्या किया सबसे पहले तो clock generate करना था clock generate करने का अब मुझे आप से पूछने की ज़रूरत नहीं है क्यूंकि आपको clock में कम उसकम चार पाइच दुपा ज़रने के लिए ये same loop ही लग टार दुपा ठीक है तो ये तो मैं आप ऐसी copy paste कर देंगे इसमें आपको एक फरक नज़रा रहा होगा क्या फरक नज़रा रहा है हैश जो है ना उसके बाद मैंने पहले 5 यूज कर रहा था अब हैश 10,000 यूज कर दिया है ठीक है ये मैंने क्यूं किया है इसकी भी छोटी सी वज़ा जो थोड़ा side पर हम जाएंगे लेकिन मैं बताता हूँ जब हम कोई ऐसा जिस तरह पहले circuit बना रहे थे clock का उसमें इससे कोई फारक नहीं बढ़ता था कि हम hash जो मरदी लगे हैं क्यूंकि हम जब waveform में देख रहे हुते थे तो हमें इससे component इस किसम का यूज करते हैं जिसना ब्लॉक रहे में जिसका किसी और ने model बिना कर आपको दिया हुआ है जो कि जब simulate करेंगे तो यूज होगा तो उनमें बासकात यह important हो जाता है कि कितना time ले रहे हैं क्योंकि इन्होंने इसके अंदर जो भी model में code लिखा हुआ है उसमें actual test one जालते हैं तो one कितना time है real में कितना time को model कर रहे है यह हमें पहले clear होना चाहिए ठीक है तो जब आप कोई ऐसा model यूज कर रहे हो ना तो वो अमूमन इसको pico second में ले रहो था ठीक है तो pico second जो है ना वो काफी छोटा time scale है उसके अंदर अगर कोई change आ रही होगी तो उत testing के लिए code लिए हम उस actual time को modeling करना चाहिए ठीक है वैसी जो time है यह हम खुद specify कर सकते हैं आपने देखा होगा कि जो test management होता है इसके उपर time scale लिखा होता है ठीक है यह लिखा हुआ है टिक time scale 1 nanosecond 1 pico second ठीक है तो अगर किसी ने यह लिखा हुआ है टिक time scale 1 nanosecond slash 1 pico second ठीक है so actually यह जो आ रहा है ना यह बता रहा है कि अगर मैंने hash 1 किया तो उसका मतलब होगा 1 nanosecond अगर मैंने hash 10 किया तो इसका मतलब होगा 10 nanosecond तो यह मुझे यह बता रहा है कि एक hash का क्या मतलब है ठीक है hash में जो एक टिक दूँगा उसका क्या मतलब है और यह जो बता रहा है यह ठीक है, so अगर यह picosecond लिखा हुआ तो यह कहा रहा है कि आपकी simulation picosecond से initially resolution पर नहीं जा सकती, so अगर मैंने 3.1579 लिखा हुआ तो इसका मंदर है 3 picosecond and 157.9, 3 nanosecond 157.9 picosecond, so क्योंकि आप minimum picosecond तक जा सकते हैं तो यह इसके पीछे जो आ रहा होगा ना, उसको ignore कर देगा, so यह 0.157 तक तक तो आप से ले लेगा, जो आगे आपने digits रखे होंगे ना, उनको यह automatically ignore कर देगा, क्योंकि इसकी resolution 1 picosecond से कि नहीं है, तो 1 picosecond के दिर्मियान में वो कोई value नहीं उठा रहा है, तो यह चीज़ यह करी, अगर तो यह 1 nanosecond है तो basically अगर हम hash 5 भी करते हैं तो कोई मसला नहीं होना चाहिए, लेकिन time scale जो है ना, कई दोफ़ा मॉडियूल के अंदर different define हुआ होता है, ठीक है, यह नहीं कि block RAM का जो अपना model है, जो मैंने भी खोल के नहीं दिखाया, block RAM को भी हमने तो सिर्फ उसका instance बनाया है ना, लेकिन उसके पीछे हो जो उसका code है, ठीक है वो जायलिंग से हमने install किया था तो उन्होंने खुद सारे model उसके install साथ कर लिया था, इसलिए हमें वो अलादा से खुद add करने की जरूरत इसका पर simulation में नहीं पड़ती, तो उन models के अंदर क्या time scale की resolution है, वो कई दफ़ा पीको second में होती है, ठीक है, तो उस case में फिर यह ज 10 second in की resolution हुई तो वो तकरीबन 10 nanosecond मांजेगा न, 10,000, तो 10 nanosecond का मतलब है कि overall हमारा जो हमारा जो overall cycle होगा clock का, वो 20 nanosecond का बंजेगा, जो reasonable है, 20 nanosecond पर कोई मसला नहीं आता है, block name RAM से 10 nanosecond पर भी चल जाती है, 20 nanosecond पर भी चल जाती है, तो इधर अंदर मैंने code लिखा हुआ है, थोड़ा सा testing करने के लिए, यही जो मैंने आपको बताया था, कि मैं एक एक करके को सब inputs को 0 कर दिया है, address B को मैंने 0 नहीं किया, बलकर 10 कर दिया है, उसकी वज़ाए यह है कि दोनों ports पे अगर same address आ रहा हो तो बाहसगा तो बाहसगाद वो कल यह इनकी warning देता है, कि आप दोनों ports से यह की जगा पर read or write करने हैं कोशिश करें, तो मैंने just उसको void करने के लिए इसको different value दे दिया है, वरना मैं 0 भी दे दूँगा तो वो एक warning ही है कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, फिर यह वाला code आपको मेशा से, मतब क्यूंकि हमने clock में भी test करने के लिए किया था कि थोड़ा सा time गुजार दिया है, posage clock किया कि semi-colon आ रहा है तो बस 10 posage clock गुजार दे, फिर मैंने कहा कि अचा posage clock से एक आगे जाकर reset को one कर दे, फिर अगले posage clock गुजार दो और फिर reset को zero कर दो तो इससे हमारा system reset हो जगा है, एक cycle के लिए मैंने reset दे दिया, ठीक है, उसके बाद मैंने थोड़ा सा over time गुजार दी है, just कि, ताकि मैं reset से थोड यह loop ही है, जिसना for loop आप सबने use किया होगा, आप programming करते हुए, जब आप var log में code करना आप प्लस प्लस नहीं लेख सकते हैं, ठीक है, तो यह जहन में रखें, क्यूंके प्लस प्लस of return and define तो आपने प्लस one करना है, तो जो भी variable है, उसमें that variable is equal to that variable plus one आपको करना है, इस case में मैंने address को एक से increment नहीं किया, बलके 32 से किया है, तो यह आपको समझा रही है क्यूं किया है, क्यूंके मैंने 32 bit वाली block RAM लगाई है, और उसकी पहली 5 bits मैंने use नहीं करनी, तो मैं अगर इसको 32 से increment करूँगा, तो यह असल में 1 से increment होगा, ठीक है, यानिके मैं 32 से increment करूँगा तो पहली 5 bits 0 रहेंगी, 32 क्या होता है, 1 और उसके बीछे 5 0s, ठीक है, तो अगर यानिके 100,000, ठीक है, एक लाग, अगर मैं किसी चीज को 1 लाग से increment करूँगा, तो पहली value है की 1 लाग, दूसरी value है की 2 लाग, दूसरी लाग, तूसरी लाग, तूसरी लाग, तूसरी लाग यह पीशे 5 0 रहेंगे, ठीक है, तो मैं इसको 1 लाग, 2 लाग, 3 लाग, 4 लाग, 5 लाग, अप टू, 32 लाग तक इसको ले जोगो, ठीक है, तो, सूरी, यह लाग नी, 32 लाग तक नी, 10 लाग तक लेके जोगो, ठीक है, बाइंडरी में, not decimal में, ठीक है, यह 32 इंट टेन जो है यह जब मैं बाइनरी में लिखूँगा तो बाइनरी में यह 10 लाक बंजेगे ठीक है 101 जिरो और उसके पीछे यानि कि यह आँ पर 101 जिरो आज़े यह इस तरह से इंक्रिमेंट होगा 150 अगली दफा 50 यह मेशा 50 रहेंगे पिर यह 3 होजएगा फिर यह 4 होजएगा फिर यह 5 होजएगा चरतेकरतेए जब यह 10 लाक लख गहने कि बाइनरी में 10 लाक बिसिकलि वो 10 इंटु 32 है 32 मारा एक लाक लाक तो यहा तुक तो मैं दस दफा के लिए जा रहाऊं कि मैंने एडरेस को 0 से निशिलाइस किया बेसिकली 32, 64, 96, 128 इस तरह करता जाएगा और फिर जब ये 320 तक पहुँचेगा तो 320 पर जाकर ये खौतम हो जाएगा जी जी फिर इसको आप 10 से मुल्डिप्लाइ करने के बज़ाए 512 से मुल्डिप्लाइ करें तो ये जुरूरी नहीं आप इसी तरह करें आप ये भी कर सकते हैं कि आप अड्रेस को 1 से इंक्रिमेंट करें और 511 तक लेकर जाएगा और जहां पर मैंने टाय किया हुआ था उपर जहां पर ब्लॉग राइम के साथ टाय किया है वहां पर आप उसके पीछे 50 के इंक्रिनेट कर दें यांनि कि आप अगर आपको ये 32 वाला चलो मैं दूसरा वाला सिंटेक्स भी कर देता हूं इसको मतला फॉर एज़ांपल मैं इसको कहता हूं कि मैं एड्रेस A जो है ना वो मैंने 511 तक लेके जाना है 512 तक लेके नहीं लेकि मैं 10 तक ही जाता हूं और लेकिन मैं इस जाता हूँ कि यह मेरा नाइन बेट कही है और मैं इधर जहां पर टाय कर रहा हूँ ठीक है इस जेगा पर मैं कहा दूं कि यहां पर क्योंकि मुझे 14 बेट से ही है तो मैं कहूंगा कि एड्रेस ए तौमा 5D0 ठीक है तो यह भी एफेक्टिवली वही काम करतेगा तो यह ज्यादा कहलें कि असान है समझना कि यह अच्छा अगर 32 बेट की रहम है तो मेरा एड्रेस जीरो से लेके 512 तक जाना चाना चाहिए तो अब मैं इसको 512 तक लेज़ों तो मेरा काम यह पूरी की पूरी रहम इनिशिलाइस होजेगी तो चले यह मैंने यह वाला काम कर दिया ठीक है तो यहां तक चीज़ क्लियर होगे पॉजच क्लॉक गुज़ारा एक हर दफा कर क्या रहा हूँ मैं हर दफा एक पॉजच क्लॉक गुज़ारता हूँ गुज़ारता हूँ मैंने फ CCP को कर दो कि अध्रस पहले से सेट किया हूँ हूँ मैंने लूप के अंधर ही टेटा इन जो हए उसमें मैंने कुछ वैल्यू दे रानी थी रैंडम थीatta अच्छ के तो सेम डटा मैं ह हर दफा又 ही लिखवाना चाहता तो मैंने क्या किया है मैंने कहा है कि जो भी address आ रहा है न इस वक्त उसमें 100 डाट कर दो ठीक है तो अगर address 1 था तो ये 101 मंजेगा address 2 था तो 102 मंजेगा इस तरीक के बनेगा और right enable मैंने सारे के सारे enable रखे होगा ठीक है कि चारों की चारों bytes पर लिखवाओ और उस पर लिखवाते जो जब ये loop पूरा चलेगा तो ये loop क्या करेगा एक clock cycle आया address 0 दिया data 0 दिया right enable दिया फिर अगला clock cycle गुजार दिया address 1 दिया 101 दिया data फिर अगला clock cycle आया address 2 दिया 102 data लिखवा आया करते करते जब आपका address 9 पर पहुंचा है या या 10 पर पहुंचा तो ये break हो गया 10 पर पहुंचा तो break हो गया इधर बाहर आया तो हमने right enable को zero कर दिया अगले बाजच clock हमने का right enable आप zero कर दो क्योंकि आप मजीद आपने नहीं लिखवाना और उसके बाद हम चाहते हैं थोड़ी देर और गुजार कर रीड कर ले ठीक है तो यहां पर मैंने थोड़ा जार 10 clock cycle गुजारने के बाद दुबारा रीड का लूप लगा हुआ तो यह क्योंकि पिछला लगा हुआ तो मैं इसको change कर देता हूँ ठीक है एड्रेस को 1 से increment करूँ और बस रीड करने के लिए आपको क्या करना होता है रीड करने के लिए इस सिर्फ आपको एड्रेस देना होता है जवाब में डेटा आपके पास आजाता है आपको कोई राइट नेबल कुछ और देने की जरूरत नहीं देटा होट पर आपको डेटा होट पर आपको डेटा होट पर आपको डेटा होट जहां तक चीज़ क्लिए होगी बेशिक में बंद भी करते हूं तो कोई फरक नहीं पड़ेगा लेट सिमुलेट दिस तिंग और देखते हैं कि क्या हमारी ब्लॉक रैम उसी तरह काम कर रही है जिस तरह से हम इसको फूर सी कर रहे थे या कोई मसला है इसके सिगनल आगे और मेवी मैं इसको एक दोफार रन ओल कर दू रिस्टर्ट करके तो यह डॉलर स्टॉप तक पूरी चल गई और इसको मैं फुल वियू करके देख लूँ तो यहां पर मुझे फुल वियू में नजर आ रहा है कि शुरू में कहीं पर रिसेट आया था बात में एडरेस की वैलियूस भी चेंज हुई है डेटा इन की वैलियूस भी चेंज ह है और उसकी बेस पर कहीं पर डेटा आउट आना था जो कि इधर नजर नहीं आ रहा है वैसे डेटा आउट वो शहएद उपर होगा तो वो भी हम देख लेते हैं कि वो चेंज हुआ है कि नहीं है ठीक है तो डेटा आउट की वैलियूस भी कुछ ने कुछ चेंज होती ने जिरा आए तो अब हमने वेरिफाई करना है कि क्या वो ठीक चेंज हो रही है या ने चेंज हो रही है तो हम सबसे पहले देखेंगे कि जो हम राइट कर रहे थे उस वक्नल ठीक ठीक गए जिस तरह हमने प्लैन किये थे या हमारा कोई कोड बे बाग तो नहीं था तो हम इस सारे राइट नेबल्स मान किये ठीक है और इसको मैं जिदर करसर पड़ा हो जब मैं जूम दुबाता हूं तो उसी जगह पर जूम होना शुरू हो जाएगा ठीक है अच्छा ये वाली जो वैलियूज है ये बाइनरी में लिख रही है तो बोट बड़ी बड़ी ठिक है और दूसरा ये कि काफी सारे सिइनल नजर आरहे है हम ज्यादा इंटرस्टेड है अपने काम के सिइनल में हमारे काम के सिइनल कौन कौन से ये शिर्फ आम आपर एंटग को यूज रहे थे पोर्ट भी भी यूज आजे, so यह मैंने ड्रैग करके नीचे ले आए, डेटा उट B जो है, यह मैं चाहूंगा कि यह, एंड पे चला जे, because I am not interested in डेटा उट B, अच्छा, अभी A और B दोनों के सिगनल आ रहे हैं, आप थोड़ा जब फॉर्मली काम करना शुरू करते हैं, तो आप इनको भी थोड यह लादा जगा बना लेते हैं, यह आप उसको टॉप पे ले जाते हैं, यह बॉटम पे, यह इसमें एक और उप्शन है कि आप डिवाइडर लगा सकते हैं, तो फॉर एक्जामपल यहां तक A के सिगनल खतम हो रहे हैं, यहां पर यह एक आखरी सिगनल है, मैं गर राइट तो इसको फर्दर अगर यह खुला हो सके, नहीं यह इस से बढ़ा नit हो रहा, इस SET पे में न हो रहा है, तो ओके, दा इसमाइडर ने के किस्छा है, इसको अगर मैं बढ़ा करने की कोशश्च करूँ तो यह कहा टब जयाता है, यह भी उस से बढ़ा नहीं हौते हैं, यह चीज़ जो है यह जाई लिंक से मुझे पसंद निया कि असुली तवर पर वेफ़ों जाएना जाना बड़ी विंड़ो में चाहिए चीज़ों को डीबग कर सके ओके सो बारल हमने जो भी क्योंकि चार पांच सिग्नल ही देखने हैं तो आपको आपको यह पड़ा जा रहा है कि क्लॉक रिसेट एड्रेस राइट नेबल डेटा इन डेटा आउट एड्रेस जो है अगर मैं वह देखूं तो वह इस जेगा पर व वानो वान लिखा जाना चाहिए ड्रेस थ्री के ओपर वानो टू फोर के ओपर वानो फोर और करते करते आपके नाइन तक यह जाएंगे तो यहां तक तो चीज ठीक होगी कि हमारा जो इन्पुट पर हम जिस तरह से देना चाहरे थे राइट नेबल एड्रेस और डेटा इ पर यह जो जगह जहां पर अड्रेस दुबारा चेंच होना शुरू हुआ है यह वो जगह रैफर कह रही है जहां पर हमने रीड करने के लिए अड्रेस को चेंच किया है 10 कलॉक साइकल हुआ हुआ है तो मैं करसर को इधर लेकर जाता हूँ और इधर आकर जूम करना शुरू करता हूँ तो यहां पर अगर आप देखें तो एड्रेस जीरो के मैंने आपको बताया क्योंकि हमने इसकी आउटपुट रिजिस्टर इनेबल किया हुआ है तो जिस वक मैं एड्रेस दूँगा राइजिंग आज अफ लॉक आएगा उससे एगले साइकल में डेटा आना है तो इधर मैंने एड्रेस दिया जीरो राइजिंग आज अफ लॉक आया डेटा भी जीरो राइजिंग हमने जीरो के उपर कुछ लिखवाया ही नहीं था 1 के उपर 100 लिखवाया था 1 के उपर 100 आ रहा है तो ये चीज ठीक ठीक कुछ काम करती लग रही है ब्लॉक रहा हमारी चलती लग रही है जीरो पर हमारे पास जीरो आया ये राइजिंग आज अफ लॉक आया इस पर 1 था हमने क्योंकि हैश वन भी डाला हुआ है मेरा ख्याल है कि नहीं डाला हुआ है तो ये आप देखें थोड़ा सा टाइम के बाद हमारे पास डेटा आ रहा है तो इस जीरो पर वासे शाएध रहा रहा है पर ना एड्रेस पर हैश वन भी डाला है सभी बात है क्योंकि वो लूप के अंदर था तो वो हैश वन भी डाला हुआ हूँ आखरी नाइन एड्रेस था नाइन एड्रेस के उपर वन ओ एट आ गया टैन पर हमने लिखवा ही नहीं था टैन के उपर कुछ नहीं आया तो यह बात समझा रही है तो यहां तक इसका मतलब है कि ब्लॉक रैम हमारी ठीक ठीक काम करे तो यह अब हमने एक पूरी एक्जामपल कर ली ब्लॉक रैम को समझ लिया कि वो एफपीजे की ब्लॉक रैम कैसी होती है यह देख लिया कि उनको अगर हमने उसका एक इंस्टेंस बिनाना हो तो वो कैसे बिना सकते है बड़ा असान सा है लैंग्विज टेंपलेट से उठाया उसको कॉपी पेस्ट कर दिया और उसकी कुछ सेटिंग्स हमने पड़ ली ठीक है आप इसकी पोर्ट में चेंज करके देख सकते है ठीक है एक चोटा सा मोर एक्सपेरिमेंट करते है मैंने आपको बताया था कि यह जो उपर वाला इससा है न जहाँ पर यह बहुत सारे जिरोज लिखे हुए ठीक है यह रैम का वो कॉंटेंट है जिससे यह रैम इनिशिलाइज होगी शुरू में इसकी जो वैल्यू होगी ठीक है तो मैं यह करता हूँ कि मैं जो इस तरफ वाला है न इनमें लिटल एंड से यह शुरू होती है यह जो यह पहली 32 बिट्स जो है न ठीक है यह यह आठ जिरोज जो डले हुए क्योंकि एक जिरो जो है हेड्स में लिखा हुआ वो चार बिट्स को रैफर कर रहे है तो आठ जिरो जो है वो 32 बिट्स को रैफर कर रहे है तो यह पहले आठ जिरो जो है न वो पहली जिरो नमबर लोकेशन को रैफर कर रहे है अगले आठ जो है वन नमबर को कर रहे है अगले आठ जो है वो टू नमबर को कर रहे है तो let's say कि मैं पहले आठ पे जाकि इदर मैं कुछ लिखवा देता हूँ लटसे मैं कहता हूँ A लिखवा देता हूँ ठीक है? और उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, खुजार के मैं इदर B लिख देता हूँ ठीक है और फिर मैं एक दो तीन चार पांच छे साथ हुजार के इधर मैं C लिख देता हूँ ठीक है तो अब क्या होगा है कि Zero Number Location पर मैंने A लिख दिया Hex में लिखा हुआ तो A, B, C लिख सकता हूँ So Hex में पहले में A लिख दिया दूसरे में B लिख दिया तीसरे में C लिख दिया ठीक है और अब मैं इसको दुबारा चला के देख सकता हूँ कि क्या मेरी जो लेकिन मैंने तो basically RAM को ओवराइट कर दिया तो let's say मैं write करने वाला code जो है वो comment out करता तो ठीक है कि मैं RAM तक कुछ भी नहीं लिख वाता और मैं RAM को read करता हूँ 10 locations जो मैं read कर रहा था तो पहले तीन locations पर A, B, C पड़ा हुआ होना चाहिए तो इस तरह टेस्ट हो जाएगा कि क्या वाकि इनिशिलाइजेशन ठीक काम कर रही है कि नहीं इसको हम बंद करते हैं तो यह जब भी हम इसको exit करते हैं तो यह आप से पूछता है जिसको मैं अभी तक no करता हा रहा था कि क्या आप इस waveform वाली file को save करना चाहेंगे तो मैं इसको इस दफा कहता हूँ कि हाँ मैं आप save करना चाहूँ का क्योंकि मैंने भाई उसको सारों को redix किया एडवाडर लगाया तो वो सारा loss होने के मुझे बेतर है कि मैं उसको save करना हूँ तो save करते हूँ आप इसको कोई भी नाम दे सकते हैं लट से मैं कहता हूँ wave dot तो यह wcfg waveform configuration बन जाती है ठीक है तो यह इसमें बूचा कि भी आपने उस फाइल को change किया दोबारा लोड कर लो वो कर ले ना कर ले उससे कोई फर्क नहीं बड़ेगा तो इस template को भी बन कर दूँ फिलाल ओके तो अब मैं करना क्या चाहता हूँ अब मैं code को थोड़ा सा modify करना चाहता हूँ मैंने इदर a, b, c लिख दी है लेकिन मैं जो नीचे पूरे का पूरा पाड़ा था इसको और right करवा रहा था तो यह जो right वाला section है ना इसको मैं चाहत पूर रैम पे ठीक है तो यह जो right नेबल one और zero हो रहा था लट से मैं इस पूरे हिस्से को comment कर दो ठीक है तो अब मैंने रैम पर लिख वाया कुछ नहीं है और उसके नीचे जो code है जो पहली 10 values को read करता है वो read कर रहा होगा ठीक तो read करने में क्योंके मैंने RAM को initialize किया और शुरू में A, B, C उपर जामर 00 आ रहे थे हमाँ पर लिख दिया तो पहली तीन values पे मुझे A, B और C मिलना चाहिए ठीक है और उसके आगे वाली values पे 0 ही मिलना चाहिए क्योंके मैंने इसको कुछ नहीं लिख वाया तो मैं इसको चला कर देख लेता हूं कि क्या वाकी ऐ चले जितनी देर यह सिमुलेट होता है तो इस क्लास में हम लॉग राम करें हमने VGA भी करना था जिसके लिए जिशान साब ने जो क्लास का टाइम सेट किया है उसमें हम इंशाला थरस्टे को पांच बज़े होगी ठीक है चलो शुकर है सेट कर लिए दूसरी क्लास से कर लि मेक अप ओक खुर करें इसको जिशान इसके बाद अगर कोई और क्लास है तो डिसकश करें मुझे आज टाइम बताना है ठीक है वरना आपके मेट के marks में से मैं कुछ नहीं तो आपकरी नहीं डोस्ते से मैं कहारूं भाई कोई class रख लें ये वो कह रहे थे आप से discuss होना है आप कह रहे है तो मुझे यह नहीं चाहिए कानी मुझे सिर्ट चाहिए गए वही यह वाली time है इस पर class है तक है हम वो ले सकें तो अच्छा अभी मैंने last run में file safe की थी ठीक है तो मैं वो ही वाली file by default यह default value उटाता है waveform में इसमें interested नहीं हूँ मैंने जो file waveform वाली safe की थी मैं वो उटाना चाहता हूँ तो मैं open करके इधर यह wcfg file wave मैंने wave नाम रखा था wave.wcfg अब यह दो लोड हुई है तो आप एक से ज़्यादा भी load कर सकते हैं लेकिन मैं default वाली में interested नहीं हूँ मैं सिर्फ इसी में interested हूँ तो मैं इधर restart करता हूँ इस simulation को और दुबारा run all कर लाता हूँ ताके सारे signals आज़े इसमें और इसमें देख लाता हूँ ठीक सो मैं आप क्योंके write तो कारी नहीं दा तो मैं सिर्फ read वाले time पे interested हूँ कि यहां पर हमने data को read करने कोशिश की है यहां पर अगर मैं zoom in करूँ तो आपको ABC नज़र आना चाहिए था data out पे लेकिन अगर मैं इसे कापर देखूं तो मुझे 10, 11, 12 नज़र आ रहा है तो यह क्या कहानी है जी 0 जब मैंने address दिया तो मुझे 10 आया है value 1 दिया तो 11 आया है 2 आया तो ABC क्यों नहीं आई तो नज़र आ रहा है न आपको data out 10, 11, 12 आ रहा है ABC नहीं आ रहा है और मैं अगर इसको right लिख करके मैं कहूं का नहीं मैं इसको hexadecimal में देखने चाहता हूं ठीक है तो मुझे यह छोटा सा e नज़र आ रहा है आपको 0, 0, 0 यह छोटा सा e है पर अगली b है पर अगला c है और उसके आगे वाली values 0 यह है ठीक है तो क्योंकि 0, 1, 2 पर तो हमने लिख वाया था उसके आगे कुछ थी लिख वाया था तो उसके आगे वाली values 0 यह ठीक है तो यह हमारी block ram kind of हमने एक इसको बना के test कर लिया ठीक है यह अब हम छोटा सा और चीज़ जो हम board पर करना चाहेंगे उस पर आ जाते ठीक इसका कोई होना चाहिए smart switch इधर तो बटन दुआए light on होजे off करें तो off होजे maybe यह भी एक project हो सकता है कि आप एक smart switch में नहीं FPJ का तो नहीं होगा खैर यह कोई low power micro controller के साथ बंदा कर सकता होगा है कि उधर switch board में लगा दे और इधर से on off कर ले so अभी जो जहां तक हमने किया हमने यह किया कि एक block ram अगर use करनी हो तो कैसे करेंगे ठीक है अब ज़रा आपको engage करते है आपने आप मुझे बताना है कि क्या करना है मैं आपको एक problem देने लगा हूँ कि मैं एक ram बनाना चाहता हूँ लेकिन मैं वो 32 bit wide नहीं मैं वो 64 bit wide बनाना चाहता हूँ यानि कि मेरे पास इधर जो address है वो उसी तरह लेट से 32 bit वाले तो मैं बना ही मेना so मैं अभी बिलकुल simple यानि बाखी के extra signals नहीं मिना रहा normal जो signals नहीं address उसी तरह मेरा no bit का है data in जो है न वो मेरा है 63 down to zero और उसके इलावा मेरा एक right enable let's a single bit वाला right enable ही है जो सारे पूरी 32 bit को enable कर देता है तो मैं simple और इसी तरह आपका data out जो है न वो भी 64 bit का है तो यह नहीं यह 64 bits है यह भी 64 bits है इस पे क्या कर सकता हूँ एक block RAM तो 512 by 32 by 512 की होती है मुझे 64 by 512 चाहिए पस्वो कैसे कर सकते है दो लगा लेंगे मैं को तो सही बात है सो लेट से मैंने 2 लगा दी तो यह दोनो 32 by 512 की block RAM तो यह नहीं कि इसका भी एक address है एक data in है एक write enable है और एक data out है ठीक है तो मैं d o d in लेकर रहा हूँ d in का मतलब data in और d o का मतलब data out लेकिन यह 32 byt का है address 9 byt का ही है और write enable तो यह की byt का है यह भी 32 byt का है और दूसरे के भी इसी तरह के signal है address d in write enable और d o यह 32 byt है है यह भी 32 byt है है और यह 9 byt है तो यह आप क्या करें तक दो अलग आप ली हैं लेकिन अभी हमने कुछ टायत नहीं किया तो मैं चाहता ही हूँ कि मैं जब zero address पर लिखवा रहा हूँ तो 64 byt पीछे दे आ रही है उसकी 32 byt इदर लिखी जाए 32 byt इदर लिखी जाए अगर मैं one address पर लिखा हूँ तो दोनों के one address पर लिखा जाए लेकिन वो 64 byt हैं उसकी 32 byt इदर लिखी जाए 32 byt इदर लिखी जाए तो उसके लिए मुझे इदर क्या करने की ज़रूरत है सर्कुट में सोचें असान सी बात है जी चाही होगा या नहीं चाही होगा खोल दो खोल दो कोई आ रहा है लॉक होगा वापिस लॉक कर दे मेरे आप बहुत ज़दा in and outs होते रहते हैं महीं क्लास से ज़रा काम किया करें क्योंगे ज़्यादा उसका मसला है जड़ा ही नहीं करने भाई आप उसकी जगह बैट गए कोई बात नहीं है ओके तो क्या करें इसमें नहीं माज जीन में हो दो दो ना किस को किस पर दी मल्लिप्लेक्स करेंगा आगे हो गया आपके आने का टाइम आज टाइम पर आया था तो उसके बाद उसके बाद उसके गया हुआ वापस है इदर बैट जाए यार ये मारेगा नहीं अब्दल्लाई इसको तांग ना करना है ये अपने दोस्तों के साथ तो क्या करें जी इस केस में मैं रिपीड कहा देता हूँ कि जब अड्रेस जीरो आए तो मैं चाता हूँ इसके भी अड्रेस जीरो पर ही लिखा जाए इसके भी अड्रेस जीरो पर ही लिखा जाए जो डेटा आ रहा है उसकी जो 64 बेट का उसकी 32 बेट इसर लिख दी जाए बस रीट करना हो तो फिर भी इसी तरह हैंगे इसके भी 0 से उठाएं इसके भी 0 से उठाएं और दोनों को एक अड़ा करके चुनद बाए तो बड़ा सिंपल सा अड्रेस की लाइन को दोनों के साथ अटाइच कर दे क्योंकि हम चाते हैं जब 0 है तो इदर भी 0 जाए इदर भी 0 जाए सीरियल सा क्या मराद है वह रिजिस्टेस सरक्र तो नहीं है पैरलेल सीरियल क्या करे 64 बेट ए है उसकी 32 बेडिधर टाय कर दे 34 बेडिधर टाय कर दे ठीक है यह 64 है तो 64 बाइर है उसकी पहली बतिस बढ़ा के उधर टाय कर दी, अगली बतिस इदर कर दी तो let's say कि मैं इसको दो इस्सों में तोड लेता हूँ और मैं कहता हूँ कि जो 63 डाउन तो 32 है वो इधर मैं टाय कर देता हूँ और जो यह जो है ना यह आपकी 31 डाउन तो 0 जो है यह इदर टाय कर दो कि तो 32 डे जनिए इसफेड़ चली गी और क्या करों? रॉट नेबल को क्या करूँ बढ़ा करता हूँ कि जब भी लिक्वाना है बढ़त तो बैसिकली बड़ा सिंपल सा सरकेट सा इसफेड़ तो कि यह इदर तक उसके लिए क्या करूँ जीरो एड्रेस अगर मैं दूँगा तो मैं चाहूँगा कि मुझे इसके 32 बिट भी उठें इसके 32 बिट भी उठें और वो 1864 बन के बाहर चले जाए तो क्या करूँ वान आएगा तो यही काम पर वान एड्रेस उठाना चाहूँगा इनको डिरेक्ट टाय करतें ये 32 बेट से हैं ये उठा के आप ये और ये आप इसमें मिला के 64 बेट बनाएं और बाटाय करतें ठीक है इनको MSB से टाय करतें उसको LSB से टाय करतें यानि ये आपकी इसकी 63 डाउन तो 32 हो जाएं और यहां से जो आ रही हैं वो 31 डाउन तो 0 होजे ठीक है दोनों मिला कर रहा हम इनको टाय करतें ठीक है सो सिंपल ठीक है थोड़ा सा यानि कि अब हम इसको यूज करते हुए अगर हमने विट्थ बढ़ानी हो तो पैरलल में दो तीन ब्लॉक राइम लगा ले डिरेक्ट ही टाय कर दिया ठीक है तो यह बात समझा रही है ना इसके कोई साइंस नहीं है छोड़ी सिए चले इसी के साथ की एक दूसरी बात हम करते हैं रेक्वार्मेंट मैं चेंज कर देता हूँ आप ठीक है वो रेक्वार्मेंट यह है कि मुझे एक रैम चाहिए जो के 32 बेटी वाइड हो यानि कि उसका एड्रेस जो है वो नो बिट कई नहीं सुरी एड्रेस नहीं डेटा इन जो है वो 32 बेट कई हो ठीक है लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो 512 डीप ना हो बलके 1024 डीप हो जिसका मतलब है कि उसका जो एड्रेस है न वो 10 बिट कई हो 1024 बिट कई हो 1024 बिट के लिए हमें 10 बिट चाहिए हो तो मिझे 10 बिट वाइड अड्रेस चाहिए यानि कि वो टोटल डेप्थ उसकी 512 बलके 1024 हो डेड है न उसी तरह 32 बिट का और उसी तरह एक राइड एनेबल हो और डेट आउट भी 32 बिट का जा रहे हैं अब भी दो ही लगेगी ठीक है लेकिन थोड़ी सी कुछ फरक आएगा वो फरक अब आपने मुझे बताना है अड्रेस डी इन राइड अनेबल अड्रेस डी इन राइड अनेबल डी आउट ये 32 बिट बिट एट अड्रेस इसका 9 बिट का था बाहर से अब 10 का आ रहा है डेट इन जो है ये 32 का ही है ये 9 बिट है ये 32 बिट है चलें अब बताएं क्या रही अब मैं ये चाह रहा हूं कि जब अड्रेस लेट से 0 आए या 1 आए या 2 आए या अब तू 511 तक अड्रेस आ रहा हूं तो मैं इस वाली ब्लाग्राम में लिकवा लू जब वो 512 आए तो मैं इसके 0 पर लिकवा दू 512, 513, 514, अब तू अगला है जो 511 अड्रेस रहूं में इधर लिकवा दू इसी तहां रिट करते हूँ भी अगर अड्रेस 0 से लेकर 511 तक हुआ तो मैं ये वाला डेटा उठा लू अदर्वाइस मैं ये वाला उठा लू तो आप क्या करना पड़ेगा इनेबल क्या किदर इनेबल तो है ना राइट नेबल सुचें क्या हो सकता है इधर पहले तो मुझे किसी तरह इनेटिफाई करना है कि अड्रेस 0 से 511 तक है या 512 से 1024 तक है ये कहां से पता चाल सकता है अड्रेस ये 10 बिट का रहा है इसको क्या करूँ कैसे में से लेट से मेरा 10 बिट का अड्रेस आ रहा था पीछे कहीं से तो इसको क्या करूँ वो कैसे गरेगी ये तो बूच रहा है हमें ये कैसे पता चलेगा कि फर्स्ट हाफ का अड्रेस है या नेक्स्ट हाफ का अड्रेस है वो कि 0 से 511 तक वा ये ही अड्रेस तो मुझे यहां पर रीडिया रैट करूँ है अगर 512 से लेके 1023 तक वा तो मुझे यहां रीडिया रैट करूँ है कैसे पता चलता है MSB से पता चलेगा या LSB से पता चलेगा ये एक बिट तो है नहीं MSB और LSB LSB होगी ये least significant bit MSB होगी ये most significant ये 10 bits है करीब हो, बड़ा करीब हो राइट मोस, लेफ्ट मोस लेफ्ट मोस, ठीक है तो करीब पहुंच जी थे लेकिन वो थोड़ा सा और आगे जाना था ठीक है, तो अगर हमने ट्रोट टेबल वगरा numbers binary लिखे हों और 2 की power में अगर आप, let's say, 10 bit पूरी 0 से लेकर 1, 0, 2, 3 तक लिखेंगे तो जो MSB है वो upper half में 0 रहेगी lower half में 1 रहेगी जितनी bit भी लिखे हैं अगर हम तरतीब से number binary लिख दे और 2 की power में लिख रहे हैं जिसने आम ट्रोट टेबल में लिखते होगए गये थे तो उसमें हमने देखा था कि left most जो bit होती है वो top half में 0 होती है bottom half में 1 होती है right most जो होती है वो हर एक दफ़ा पहली दफ़ा 0 होती है, दुसी दफ़ा 1 होती है अब यह तो पता चल गया किसको address 10 bit के यह 9 bit के है तो कौन से bit किसको die करूँ कैसे die करूँ अगर यह 511 से का में इसकी MS भी 0 आ रही है तो मैंने इस पे लिखवाना है यह पढ़ना है अगर read करूँ और अगर यह MS भी 1 आ रही है तो मैंने इदे लिखवाना है यह पढ़ना है तो मैं कैसे control कर सकता हूँ enable तो है न right enable इसके लावा भी को enable चाहिए यह यह काफी है इसी को 10 कर ले तो क्या करूँ पर let's say मेरा address आया 10 तो मैं चाहूँगा कि इस पर जाए 10 और read enable इस पर जाए इस पर 0 जाए और जो भी data आ रहा है वो इस पर चला जाए multiplexer जो आया है वो क्या करता है multiple option input होती है उसकी और एक output है demux लगा लो इस चलो ये कुछ-कुछ बंती नदर आ रही है कि यहां पर दो हैं यहां पर एक है तो कोई demultiplexer वाला कैसे इसकी MSB जो आप कहरेंगे वो गर दिरुआ है तो उपर टाय हो जाए ये कहना जा रहे है क्या चीज़ सारी की सारी ports right enable को मैंने ये किया कि मैं इधर कर दिया tie या इधर tie कर दिया ठीक है और ये जो address की MSB से select कर लिया ये जो 10 सी वाली bit आ रही थी ना 1 0 1 0 नहीं सुरी 9 होगी क्योंकि 0 से अपने count पर मैं 9 वाली bit जो आ रही थी ना वो इधर tie होगी ये दसी में वो अगर 0 ही तो मैंने इधर लिखवाना है नहीं तो इधर लिखवाना है तो पीछे से right आ रहा है तो वो या उधर चला जाएगा या उधर चला जाएगा चला जाएगा बाग क्यों क्या data को क्या गरू data को वैसी tie कर दे ठीक है लो जी data वैसी tie हो गया और address को अगर 0 address आया तो इधर 0 ही आने चाहिए 1 आया तो इधर 1 ही आने चाहिए अगर 512 address आ गया तो 512 क्या होता है 1 और उसके पीछे वाली bit 0 होती है तो वो 512 आया तो इधर 0 address जाने चाहिए 513 आया तो इधर 1 address जाने चाहिए तो इधर 1 address जाने चाहिए वो कैसे कर सकते है ये बड़ा असान सा है कि ये जो address आ रहा है अगर हम इसकी MSB को छोड़ दे पर बाकी LSBs को इधर tie कर दे यानी 8 down to 0 को इधर tie कर दे और इन ही को ठीक है लट से कि मैं बड़ी जाम लेकर आता हूँ इधर भी tie कर दे जब 512 address आ रहा तो ये 0 ही है ना ये 513 address आएगा तो ये 1 है लेकिन यहां बर तो 001 ही आ रहा है तो हमने MSB को निकाल दिया बीच में से ठीक है अब जब भी कोई भी address है या data और साथ data है तो उसके corresponding address इधर भी चला जाएगा data इधर भी चला जाएगा लेकिन दोनों को चला जाएगा ठीक है लेकिन हमने क्योंके right enable को control खुद किया हुआ है तो उसकी वज़ाद है लिखा सिर्फ उसी पर जाएगा जिस पर हम चाहते है यह वही वाला case है जिस तर राज फाइल में था ठीक है कि हम इधर एक demux और भी लिगा सकते हैं लेकिन उसकी जुरुवत नहीं है तो यह वाली चीज आपके जहन में होनी चाहिए जब भी ऐसा case है कि जब आपने enable control किया हुआ है तो बाखी दूसरी वाली site पर गलट data address चला भी जाए कोई फर्क नहीं बढ़ता पर कोई साम उधर से read नहीं का रहे ठीक है यह राइड नहीं का रहे तो कोई फर्क ही नहीं read के लिए क्या करेंगे तो यह right वाली site तो मारी पुरी होगी read के लिए क्या करेंगे मैं चाहूँगा कि अगर address 0 से 511 तक है तो मैं यहां से जो data रहा वो read कर लो अगर 0 से अगर 512 से लेकर 1023 तक है तो मैं यहां से उपर अगर direct होगा अपर नीचे वाला नहीं connect होगा तो connect होजेगा डी मक्स लगा दू मक्स लगा दे ठीक है इसको address line ही की base पे इसकी MSB की base पे select कर ले ठीक है इसमें एक मसता रह गया वो यह कि data तो एक cycle बाद आता है अगर मैंने पहली देफा address 0 दिया तो उससे data read होके आ गया लेकिन वो read होके अगले cycle में आया अगले cycle में हो सकता है मैंने 5-12 address दे दिया हुआ तो उसकी MSB 1 हो जाएगी और हम इधर से जो data आया तो उसके बज़ाएगा data उठा लेगे इसका गया हो सकता है इसका बड़ा simple साल है कि हम इसको register कर देगे फिर मियान में इस bit को एक cycle के लिए register कर दें तो एक cycle बाद आएगी ठीक है तो अगर मैंने इधर address दिया था 0 तो अगले cycle में इधर 0 आएगा जब data आ रहा होगा ठीक है data एक cycle delay हो रहा है तो आप इस select line को भी एक cycle delay कर दें तो दोनों बराबर delay हो जाएगी तो यहां ते चीज़ समझ आगी ठीक है यह अब आपने सोच के आना है ठीक है यह अगली जो class है ना उसमें आपका quiz होगा ठीक है so मैं आपको एक food for thought देता जाता हूँ जिसको आप सोचें गर जाके अगर वो आप करके आगे तो quiz उस सहान होगा ठीक है so वो क्या है कि आप ज़रा 128 bit wide for 2048 deep block ramble है ठीक है single port ही ठीक है मतलब इनमें हम एक एक port ही use करें हैं क्योंकि हम ज़दा complexity नहीं चाहते हैं तो यह single port जिस तरह भी हमने बनाई थी हमने depth भी बढ़ा कर देख ली हमने width भी बढ़ा कर देख ली अब आपने क्या करना है आपने यह दोनों काम एक अठे करने हैं ठीक है और depth को भी आपने चार गुना बढ़ाने है width को भी चार गुना बढ़ाने है ठीक है और यह आप अब कर सकते हैं basically जो हमने पिछला design किया है आप उसको देख के कर सकते हैं यह आपका एक तरह का homework task है जो के graded नहीं है ठीक है it won't be marked but इस में से quiz होगा ठीक है next class में जो quiz होगा वो इसकी निस्बत असान होगा ठीक है so यह हमारा चोड़ी ची ती यह जो चीज हमने भी की है ना इसको मैं मैं मिटा रहूं यह जो चीज हमने की है यह हमें असल मैं खुद से करने की जरूरत नहीं पड़ती ठीक है यहनि कि अगर मुझे बड़ी RAM चाहिए हो FPJ की तो एक तरीका तो यही है कि मैं इस तरीके से जोड़ के मना लूँ लेकिन हमें इसका code खुद लेखने की जरूरत नहीं पड़ती एक तरीका तो है मैंने template से direct उठा लिया ठीक है तो बाकी दो तरीके जो है वो आप मैं discuss करके इसको lecture को close करना चाहूँगा एक जो दूसरा तरीका है अगर मैंने एक block RAM लगानी हो तो मैं यही वाला तरीका इस्तमाल करता हूँ जरूरी क्योंकि यह सब से convenient अगर मुझे थोड़ी सी बड़ी block RAM लगानी है तो फिर मैं दूसरे तरीके पर आज़ता हूँ और वो दूसरा तरीका क्या है वो दूसरा तरीका फिर यही है कि आप language templates पर जाएं templates में आप दुबारा very long में जाएं लेकिन इस दफाँ आप device primitive instantiation के बजाए synthesis constructs पर चले जाएं और synthesis के अंदर इसमें coding examples दी वही है ठीक है उन coding examples में इन में और भी बहुत सारी चीज़े हैं देख सकते हैं आपको कुछी चीज़ का code देखना हो आप इदर से उसका template उठा लें और उस template को modify कर लें ठीक है इन में हम क्योंके RAM यूज़ करना चाहरे हैं और वो भी block RAM यूज़ करना चाहरे हैं क्योंकि हम FPJ की हिससे नहीं तो मैं इसमें से लेट से कि ये dual port block RAM उठा लेता हूँ ठीक है लेट से कि मैं अभी असानी के लिए single port उठा लेता हूँ क्योंकि हमने बड़ी block यही जो मैं आपको बता रहा था 128K और 2048 आपने उसको block RAM जोड के design करना है क्योंकि कोई उसका होगा लेकिन अगर आपने असल में बनानी हो तो आपको वो design implement करने की ज़रूरत नहीं है आप इदर से आए इस coding example को उठा ले इसमें let's say मैं कहता हूँ कि मैं read first mode में टाओंगा तो अब इदर एक code आ गया है तो यह पूरा code जो है ना यह आप let's say मैं इसको अपने fill all test bench के अंदर ही paste कर देता हूँ तो यह code क्या है यह आपको समझा ज़े यह मैं क्यों अगर एक block राम लगानी है तो क्यों use नी करता है क्योंकि इसके अंदर छोटी मोटी modifications करनी पड़ती है जो कि कोई ज़्यादा complex नहीं है लेकिन बाराल करनी पड़ती है तो सुस्त आद्मियों मैं उसको avoid करें पड़ती लेकिन अगर एक से ज़दा block राम जोड़नी पड़ें तो फिर यह वाली modification में कम टाइम लगता है उसमें ज़दा टाइम लगता है कि उनको जोड़ के आप कर लें तो फिर इसको use कर लें अच्छा इसमें एक चीज़ आपको नज़र आ रही होगी parameter ठीक है तो parameter किया चीज़ है जिस तरह आप C में hash define करते हैं ठीक है उस तरह वेर लॉग में आप दो काम कर सकते हैं एक काम होता है hash के वज़ए इसमें use होता है tick तो अगर मैं लिख लूँ tick define और let's say ram width लिखा हुआ है ram width और 7 कह दूँ let's say 128 कह दूँ तो इसका मतलब है कि जहां पर भी आगे tick ram width लिखा होगा आगे use करते हुए भी ये tick साल लगाने ठीक है इसका मतलब है कि जहां पर भी आगे tick ram width लिखा हुआ है ना उसको 128 ही समझा जाए ठीक है तो इसका ये मतलब है कि आपने हर जेगा पर 128, 128, 128 लिखने के बजाए ये define कर दिया और ये use कर लिया कल को आपने change करना होगा तो सिर्फ एक को change करेंगे बाकी सारी जगों पर change करने की जरूरत नहीं रही तो इनकों हम कहते है pre-compile directives के compile करने से पहले हर जेगा पर होदी 128 और दूसरा तरीका ये है कि मैं tick define करने के बजाए लिख दू तरा मीटर gram weights is equal to 128 उस case में is equal to और semicolon डालना पड़ेगा ठीक है और फिर आपको यहाँ पर tick लगाने की जरूरत नहीं है अच्छा ये भी tick जो है न हो उल्टा वाला tick है दो tick होते हैं एक ये टिक होता है और एक ये टिक होता है तो वो जो 32 tick D0 हम करते थे न वो ये वाला tick था ये दूसरा वाला tick है ठीक है तो ये आपके कहीं पर keyboard में आपको डूरना पड़ेगा कि मेरे keyboard में ये numbers के आगे left side पर एक मेरे laptop में आपको ये देखना पड़ा है अच्छा परामेटर्स जो ये न ये मैं आपसे expect नहीं कर रहा कि आप प्रोजेक में बहुत जादा use कर रहे होंगे लेकिन आपको आने चाहिए आपका code parameterizable अगर आप लिखे न तो मिसाल के दरबाँ आपने फाइफो बनाया है तो उनने फाइफो की 32 bit wide या 16 bit wide बनाया था तो अगर मैं उस 16 के बजाए मैं parameter define कर देता न कि parameter फाइफो width is equal to 16 तो कल को मैंने change करना होता तो मैं सिर्फ उस parameter को ही change कर देता हूँ ठीक है यह जो इसके उपर लिखे हुआ था ना यह जो RAM हमने बनायी थी अब यह block RAM का जो model है ना यह parameter यह इसके उपर जो हम यह सारी चीज़े select कर रहे थे यह असल में parameters हैं ठीक है तो आपने एक दफा code लिखा और वह parameterizable है तो आप उस ही code से 32 bit का 5-4 भी बना सकते हैं 16 bit का भी बना सकते हैं 4 bit का भी बना सकते हैं आप उसको जब भी instance बना रहे होंगे आप hash लगा के parameter दे दे तीक है उसका syntax आपने देखना है just google पर जागे आप very log parameter syntax करें आपको कोई ने कोई इसकी coding example मिल जाएगी यह course की requirement नहीं हैं बट अगर आप ये मेरे कहाल में जो वेरल उकसेड पर ही थोड़ा फर्दर काम करना चाहते हैं या उसमें ट्रस्टेड हैं उन्हें यह काम करना चाहिए कि वो जाकर इसका syntax ढूंडें और एक छोटी मोटी example parameters के साथ बनाएं ताकि आपको शुरू से ना parameterizable code लिखने की आदा तो और वो ज्यादा अच्छा चीज होती है तो यह तो parameter सिंपल यह कर रहा है कि RAM width और उसको address की bit को choose कर रहा है ठीक है अच्छा इसके अंदर यह जो less than greater than के दरम्यान लिखे हुए यह नहीं कि यह template से sign में जो लिख आके 128 bit wide और 2048 deep block RAM बने तो मैं यहाँ पर आकर क्या कर सकता हूँ मैं RAM width जो है इसको 128 कर दूँ कि मैं 128 bit wide और deep मैंने 2048 के ही थी तो अगर 2048 उसकी depth है तो address की bits कितनी होनी चाहिए 2K होगर locations हो उनके address कितनी bit का होना चाहिए K के लिए 10, 2 के लिए 1, तो 2 plus 1 11 bit सुनी चाहिए तो मैंने address bit 11 कर दी ठीक है इसके बाद इसमें दुबारा यह कह रहा है कि अच्छा यह आप वो array बनेगी जो के हम जो RAM की array होगी ठीक है तो मैं इसको यही नाम दे देता हूँ फिला ठीक है आप अपनी मर्दी से कोई और नाम भी दे सके यह output data है इसकी declaration यह declaration उपर नीचे भी हो जाएं तो इनसे फार्क नहीं पड़ता हूँ इसको इसने कहा रैज या वाय डेकलेर करें मैं कहता हूँ रैज डेकलेर करता हूँ ठीक है यह बाहर से आपका जनरली अड्रेस आ रहा होगा यह RAM का address है जो हमारे RAM का मैंने कहा दिया कि यह मेरा डरेस है लेट attack एक नपुट data को भी मेरा डेकलियर करते हुँ यह actually कि इस पर depend कह रहा होगा कि यह बाहर से जो भी signal आ रहा है आपने पहले ही कहींवे declare किया होगा अगर आपने RAM मनाई हुई है तो वहां पर रेज़ वायर जो मर्जी डिकलेर हुआ उससे कोई फार्क नहीं पड़ता ठीक है अच्छा ये इनिशिल का ब्लॉग जो है ना मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि इनिशिल का ब्लॉग जो है वो सिंसाइज नहीं होता ना तो वो पहले लेसन के लिए वो ट्रू था लेकिन इट वास नॉट इंटारली ट्रू ठीक है थोड़ा सा वो गलत भी था क्योंकि इनिशिल को बहुत का ब्लॉग आप सिंसिल में यूज कर सकते हैं जिस तरह ये वाला इनिशिल जो है इसमें हमने क्या क्या हुआ है हम अगर इदर एक फाइल ले दे और बाद में बता दें कि यार इस वाली रैम को इस से फिल करना है तो जब सिंसिल होगा ना तो वो रैम को उस फाइल के डेटा से फिल करतेगा ठीक है निए मैं एक फाइल में शूरू जिस तरह हमने ऊपर बहुत सारे जिरो से उनको A, B, C लिख दिया था ना उसके बज़ए अगर मैं हेक्जाडेसिमल में एक फाइल लिख दूँ और उस डेटा से इसको फिल करवाना चाहूँ तो मैं इस इनिशल के थूरू करवा सकता हूँ ठीक है तो यह बड़ा कन्वीनियन सा सिंटेक्स है इसकी एक्जांपल हम में भी नेक हो जाती है ठीक है यह नहीं कि मैं अगर इसको कर दूँ क्लॉक जो भी मेरा क्लॉक चलना था लेट से मेरा सील के चलना था तो मैंने सील के कर दिया रैम का जो भी नेबल पीछे से आ रहा है अगर मैं इनेबल यूज करना चाहरा हूँ तो मैं इसको रैम इनेबल यूज कर अगर right enable आए तो RAM के address पे जाकर लिखवा दो data ठीक है otherwise otherwise भी नहीं और जो आपका data आ रहा है वो हमेशा यह इस if के बाएर लिखा हुआ है अगर आपने यह code लिख दिया ना तो अब हमने गया कि यह भी RAM ही बना देगा ठीक है यह वाला code अगर आपने लिख दिया तो यह भी RAM ही बना देगा ठीक है और यह अब आप अपनी मर्दी के size की बना सकते है ठीक है तो आपने अपनी मर्दी की size की बनाएगा टूल पीछे जब इससे RAM extract करने ही कोशिच करेगा वो देखेगा कि यह तो normal size से बड़ी है तो इसका मलदाबा टूल खुद ही समझ जाएगा कि मैंने RAMS को उस तरह जोडना है जिस तरह हमने भी जोडने की logic बड़ी ठीक तो वो आपको खुद code करने की ज़रूरत नहीं रहती है ठीक तो यह इसका दूसरा तरीका है तीसरा तरीका जो था वो ऐसे मैं भी कराना चाहरा था बढ़ा हमारी class का time फ़तम हो गया है तो let's do it in the start of next class जो हमारी next class होगी उसके start में हम देखेंगे वो actually और वजह से भी important है वो इसके अंदर एक component होता है Xilinx core generator जिसके दर यह आप RAM जनरेट कर सकते हैं अपनी मर्जी की लेकिन RAM तो एक चीज है उसमें आप बहुत सारी चीज़ें जनरेट कर सकते हैं It's just like कि आप आप खुद कोई complex चीज़ बना जेते हैं तो आप उसकी core बना लें तो आप जतने डालर्स की रखना चाहराेंगे और अगल आप free रखना चाहराएं नगते हैं तो बहुत सारी चीज़ें free available है कुछ चीज़े बीरेबल हैं पैसा की available हैं तो दोनी तरह से core तो नहीं नहीं तो बड़े काम जो आप ने कर रहे हैं उन में से बहुत सारी चीज़े आपको खुद कोर लिखने की जरूरत नहीं होती बलके उसका कोर यूज़ कर लिए मुझे इसमें कोई मस्ता नहीं होगा अगर आप कोर जेनेरेटर को यूज़ करते हुए कुछ कंपोनेंट्स बना ले और अगर कोई सिंगल बन्दा प्रोजेक्ट कर रहे ना तो वो कोई एक कॉम्पलेक्स कोर पकड़के उसको अच्छी तरह टेस्ट करके उसके आगे बीचे थोड़ी सी सरकड़ बना के अगर मुझे प्रोजेक्ट दिखा दे तो मुझे उसमें भी मसला नहीं तो ये कोर आप्शन हो सकती है लेकिन ये हम नेक्स क्लास में करेंगे मुझे आज तक मैक्समम आप लगोंने बताने हैं कि आप प्रोजेक्ट क्या चूस करें अच्छा ये जो हमने भी कोड लिखे है प्रैफरेबल ये है कि अगर आप इसको इस तरह से बनाना जाते हैं तो इसका एक रैपर लिखके एक निया मॉडियूल बना लें उसके अंदर ये वाला कोड लिख दे ठीक है और फिर इसकी इंपुट आउटपुट बना लें जो भी एड्रेस डेटा इन है ताकि आप इसको दुबारा भी यूज़ कर सके लेकिन अगर इस तरह भी लिख लेंगे तो वो रैम बन जेगी ठीक है यहां पर हम भत्म करते हैं कामरा